बरकास्त पुलिस कर्मी ने खुद की लाइसेंस की बंदूग से गोली मारकर की आत्मत्या सिटी थाना शेत्र अंतरगत आने वाले न्यू इंड्रानगर में आज उस समय संचनी फेल गई जब यहां के MSR 65 मका नंबर में रहने वाले गोविन सिंग पिता सरदार सिंग पवार उम्र तरिसवर्ट वर्ष नामक व्यक्ति ने खुद को अपनी लाइसेंसी बाराबोर बंदूग से गोली मारकर आत्मत्या कर ली बताया जा रहा है कि गोविन सिंग वर्ष 2011-12 में बरकास्त किये गए थे परियनों की माने तो इन दिनों उनकी मानसिक रूप से तबियत खराब चल रही थी जिससे वह तंग आ चुके थे और उनने आत्मत्या कर ली है गोविन सिंग ने आत्मत्या से पहले एक सोसाइट नोट भी छोड़ा है जिसमें वह बिमारी से परिशान होकर आत्मत्या करना बताया है साथ ही इसके लिए उन्होंने किसी को भी जिम्मेदार नहीं ठहराया है फिलाल मरतक के शव को निमत जिलाची की साले में पोस्माडम के लिए बेजा गया जहां पर पोस्माडम कर शव परिजनों के सुपरूद कर दिया गया है वहीं मामले में पुलिस ने मर्ग कायम कर मामला जाच में लिया है सब्सक्राइब बीमारी को लेके और डिप्रेशन को लेके लिए हाँ इलाच चल रहा था सब्सक्राइब 2011 में जहनानी उस्पिटल चितोड और इसके अलावा चोधरी साब किया है और डीप अरसा साव इंद्रानगर में आपको कैसे मालम पुड़ी गया है में बताया क्योंकि में तो बाहर रहता हूं जैसा है मेरा महिंद्र सी पावार ठीकाना बांस केड़ी मका नीद्रानगर नीमच देखे प्रदानारक्षक गोविंज सिंग जो पूरु प्रदानारक्षक है था जिसने आज करीब सुबह तड़के पांच बजे अपने खुद की लाइसेंसी बंदुग बाराबर बंदुग से गोली मार कर आत्म हत्या कर लिए अब इसमें जांच की जा रही है क्या उसकी परेशानी थी या कोई कारण रहा होगा इसकी जांच की जाई गया था यह करिब 8 साल पहले जो बाद 2012-13 में मुल्जिम भागने के उसमें जो है जांच की गया था वागी चांच के बाद उसको सेवा से बर्खासत किया गया था और अभी वो बर्खासत ही था जो बंदूग की बंदूग है उसका जिसका उप्योंकिया पताते हैं कि उसी के खुद की लाइसेंसी बंदूग है